बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to blue pan kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार keema karahi की recipe लेकर हाज़िर हुई हूँ। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे और उसमें वन के जी बीफ का keema ऐड कर देंगे। पाँच अदद मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। टमाटर थोड़े हार्ड वाले हैं तो इनको मैं ब्लेंडर में डालकर इनकी प्यूरी बना लूँगी और फिर मैं कीमे में ऐड कर दूँगी। वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करूँगी। तीन दालचीनी के स्टिक हैं और दो बड़ी इलायची हैं, इनको मोटा सा कूट लिए हैं, ये ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे। हाफ़ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च और वन टेबल स्पून ही इसमें कश्मीरी लाल मिर्च आएगी। एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड करेंगे और कीमे और तमाम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कवर कर देंगे और तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में हम इनको चेक करते रहेंगे। कीमे को पकते हुए पच्चीस मिनट हो चुके हैं। मैंने दो से तीन दफ़ा बीच में चेक किया था। आप देख सकते हैं कीमे का पानी अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब इसमें वन कप ऑयल का ऐड कर देंगे और कीमे की करेंगे बुनाई। बुनाई हम बहुत अच्छे से करेंगे। जितनी आप ज़्यादा अच्छी बुनाई करेंगे इतना ही टेस्टफुल आपका keema karahi तैयार होगा। अब इसमें वन टेबल स्पून अदरक ग्रेट किया हुआ या पिसा हुआ ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून बुना कुटा धनिया ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून ही बुना कुटा ज़ीरा जाएगा इसमें और वन टीस्पून ही ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे और इन तमाम मसालों को भी कीमे के साथ अच्छे से भून लेंगे। keema बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें वन कप दही का ऐड करेंगे। दही को अच्छे से पहले फेंट लेंगे और बर्तनों को अच्छे से साफ़ किया करें, इससे रिज़्क में बेबरकती नहीं होती। दही को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे कीमे के साथ और इसका पानी खुश्क होने तक इसको पकाएंगे। आप देख सकते हैं सरफेस पे ऑयल आ गया है। अब इसमें हम वन कप क्रीम का ऐड करेंगे। क्रीम को भी अच्छे से फेंट लेंगे। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप घर की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। अगेन प्यालियों को अच्छे से साफ़ करेंगे, कोई भी चीज़ ज़ाया नहीं होनी चाहिए। अच्छा सा इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थ्री टेबल स्पून बटर के ऐड करेंगे। मैं होममेड बटर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो मार्केट वाला बटर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बटर ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाता है। बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें ऐड करेंगे, जुलियन कटी हुई अदरक भी ऐड कर देंगे और बारीक कटा हुआ सब्ज़ धनिया ऐड कर देंगे।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत ही मज़ेदार beef keema karahi बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसे पूरी के साथ खाएं, पराठे के साथ खाएं या फिर नान के साथ, बहुत ही लाजवाब बनती है। तो चलें इसे सर्व कर लेते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपकी keema karahi कैसी बनी। दुआओं में याद रखें। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट मज़ेदार और अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।